नमस्कार, आप देख रहे हैं Pratapgarh fitness, हम हैं रामकैलाश यादव। आज की इस वीडियो में आप लोगों को हम Tambaku और gutkha, <clears throat> beedi, सिगरेट, जो भी Tambaku जिस चीज़ में होता है उसका सेवन करने से आज की इस वीडियो में आपको इकतालीस नुकसान बताने वाला हूं। आप लोग शायद देखे होंगे हमारा वो वीडियो जिसमें फायदे बताया गया था। कितने लोग देखे हैं नीचे जरूर बता दीजिएगा कि हमने देखा है। और इसमें इकतालीस नुकसान बताया जाएगा जो आज तक आप लोग नहीं सुने होंगे, नहीं देखे होंगे। अगर आप लोग जो जो चीज़ खा रहे हैं, Tambaku, gutkha, beedi, सिगरेट जो सेवन कर रहे हैं, कम से कम उसके बारे में तो आपको पता होना चाहिए कि हम अगर खा रहे हैं तो हमें कौन कौन सी बीमारी हो सकती है। ऐसे इकतालीस आपको नुकसान होते हैं जो आप नहीं समझ पाते। तो आप लोग भी अगर gutkha, सुरती, Tambaku, beedi, सिगरेट इसका सेवन कर रहे हैं तो वीडियो पर बने रहिएगा, ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपके ज़िंदगी को बदल देगा। और काफ़ी लोग ऐसे भी हैं जो लोग छोड़ना चाहते हैं, बहुत कोशिश कर रहे हैं, नहीं छूट रहा है और बिल्कुल हताश हो गए हैं कि छोड़ने के बाद फिर खाने लगे, छूट नहीं रहा है। तो उनके लिए एक हम और है रामबाण चीज़, जिससे कि उसको लेने के बाद तो छूट ही जाएगा, हंड्रेड परसेंट उम्मीद है। उससे भी काफ़ी लोगों का छूटा है, वो भी मैं वीडियो में बता दूंगा आपको। इकतालीस नुकसान जान लीजिए, उसके बाद जो है मैं आपको दवा बताऊंगा कि कहाँ से आपको मिलेगा। आप उसे कहीं से भी हर जगह से आप ले पाएंगे, आपके वहाँ मिल जाएगी। कहाँ मिलेगी वो हम आपको बता दूंगा। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। बस आप लोग लाइक ही, सिर्फ लाइक नहीं करते आप लोग, सबसे बड़ी कमी आप लोग के अंदर होती है, लाइक ज़रूर करिए। हाँ, अगर आप लोग हमारे चैनल को कुछ अनुदान देना चाहते हैं, रुपया दो रुपया, तो दे सकते हैं। आ, नहीं देना चाहते कोई बात नहीं, लाइक करके बस देखते रहिए। शुरू करते हैं। <clears throat> देखिए, अगर हम बात कर लेते हैं पहला नुकसान, पहला नुकसान होता है पेट की बीमारियां। अगर आप Tambaku, gutkha, beedi, सिगरेट का सेवन कर रहे हैं तो आपको पेट की बीमारी घेरना शुरू कर देगी, जैसे एसिडिटी हो जाना, कच्ची ढिकार आना, ये जो है Tambaku खाने की वजह से होती है, जो आप लोग नहीं समझ पाते। <clears throat> आपको एसिडिटी हो रही है तो Tambaku, gutkha, beedi, सिगरेट, यानी Tambaku का सेवन, Tambaku का सेवन आप किसी भी रूप में कर रहे हैं उससे आपको ये बीमारी होगी।
दूसरा जो होता है, दूसरा है स्ट्रोक मस्तिष्क। स्ट्रोक मस्तिष्क मतलब है आपका जो दिमाग होता है स्लो हो जाता है, आपकी सोचने समझने की क्षमता कमजोर हो जाती है। जैसे कि आप कोई चीज बोल रहे हैं, बैठे हुए हैं या <clears throat> कहीं आपको स्पीच देना है, कोई भी काम करना है, आपकी याददाश्त कमजोर हो जाएगी, क्योंकि वो जो है धीरे धीरे आपके दिमाग को ऐसे काबू करता है। जब भी Tambaku आप खाते हैं तो Tambaku दिमाग पर जाता है, तब आपको एहसास होता है कि Tambaku हमें चढ़ गई है, इसका नशा शुरू हो गया है। तो ये दिमाग को जो है ऐसे असर करता है, तो ये आपके दिमाग को भी कम करता है। आप अगर Tambaku gutka beedi सिगरेट नहीं Tambaku का सेवन कर रहे हैं या gutka का सेवन कर रहे हैं तो आपका दिमाग कम हो जाएगा। आप अंदाज लीजिएगा, जितनी हम इकतालीस चीजें आपको बताऊंगा, अगर आप Tambaku gutka खा रहे हैं तो आप खुद समझ जाएंगे। अगर इस तरह का आपको दिक्कत समस्या हो रही है तो आप समझ लीजिए हम Tambaku खा रहे हैं तभी हमें ये चीजें देखने को मिल रहा है, यानी दिमाग आपका कम हो जाना। अगर Tambaku खा रहे हैं तो दिमाग कम होगा। <clears throat> अब हम बात कर लेते हैं तीसरी चीजें जो आती है वो है ब्लड प्रेशर। अगर आप Tambaku gutka beedi सिगरेट इसका सेवन कर रहे हैं तो आप ब्लड प्रेशर के मरीज बन जाएंगे, जो कि ब्लड प्रेशर काफी गंभीर बीमारी है, जिससे कि ब्लड प्रेशर बहुत खराब बीमारी है। तो ऐसे बीमारी आप लेकर क्यों अपनी जिंदगी काट रहे हैं, तो इससे अच्छा है हम छोड़ दें तो ही अच्छा होता है। तो ये वो तीसरा हो गया ब्लड प्रेशर। चौथा जो है, सांस की जो नली होती है वो डैमेज होती है। आप जो सांस लेते हैं उसकी जो नली होती है वो डैमेज होती है, सांस की नली को कमजोर करता है। पांचवा जो आता है गला। आपके गलो गला जो होता है ना, गला को कमजोरी करता है, गला में दिक्कत देता है, गले में खराश देता है। ऐसा कभी कभी आपको देखने को मिला जब भी आप Tambaku या गुटखे का सेवन कर लेते हैं तो ऐसा आपको एहसास होता है गला में कुछ फंस गया है या कुछ रुका हुआ है, जो खराश है, इस तरह का भी आपको देखने को <clears throat> मिल जाएगा। तो आप समझ लीजिए कि आपके गले में खराश है। छठा अगर हम बात करते हैं, सीने में दर्द। ऐसा आपको एहसास होता होगा जब भी आप Tambaku या गुटखा का सेवन करते होंगे, उसके तुरंत बाद भी हो सकता है या कुछ देर बाद आपके सीने में, जो आपका सीना है, यहाँ पर आपको दर्द महसूस होता होगा। सातवां जो है एंजाइना, इसमें ये भी एक बीमारी, खतरनाक बीमारी है। आठवां अगर हम बात करते हैं हार्ट अटैक। अगर आप Tambaku gutka beedi सिगरेट का सेवन कर रहे हैं तो आपको हार्ट अटैक की समस्या ज़्यादा हो सकती है, यानी हार्ट अटैक आने के चांस ज़्यादा हैं। और हार्ट अटैक तो आप जानते ही होंगे कितने लोग को हार्ट अटैक आ जाता है। एक बार आ गया तो हो सकता है बच जाए, दोबारा आ गए तो हो सकता है दोबारा बच जाए, तिबारम तो ऐसा बताया जाता है वो निपट जाते हैं। कोई कोई तो पहले में भी निपट जाते हैं, पहला जब हार्ट अटैक आया तभी उनकी जो है कहानी खत्म हो जाती है। तो ये इतनी गंभीर बीमारी क्यों आप पैदा कर रहे हैं, हार्ट अटैक की बीमारियां क्यों ले रहे हैं। अगला जो नौवां आता है, नौवां है कैंसर। कैंसर बहुत खतरनाक बीमारी है। कैंसर हो जाने के बाद आपके जीवन खत्म हो जाता है, कोई मतलब नहीं रहता। तो इस तरह से अगर Tambaku का सेवन, gutkha का सेवन कर रहे हैं, beedi का सेवन, सिगरेट का, इससे आपको कैंसर, यानी कैंसर बहुत ही खतरनाक बीमारी है। समझ लो कि इतना खतरनाक बीमारी है कि आप खुद समझ लीजिए। कैंसर से जिसे हो जाता है, कैंसर कहीं भी हो सकता है, पूरी तरह से वो बेकार हो जाते हैं। जैसे गले का कैंसर हो गया, मुंह का कैंसर हो गया, किडनी कैंसर हो गया, मतलब कहीं भी ब्लड कैंसर हो गया, हर तरीके से जितने कैंसर जितने प्रकार के होते हैं ये Tambaku से होता है। क्योंकि वो सर्वे से पता चला कि एक कि Tambaku से जितनी भी बीमारियां हो रही हैं, अधिकतर बीमारियां Tambaku से हो रही हैं और मृत्यु भी हो जा रही है। अब हम बात कर लेते हैं दसवां। दसवां है, अगर आप Tambaku gutkha beedi सिगरेट का सेवन कर रहे हैं तो आपको दांत, खाज, खुजली की समस्या देखने को मिलेगी। यानी इस तरह से आपके अंदर कि दांत, खाज, खुजली, इसकी जो है समस्या आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। फुंसी निकलना आपको ज़्यादा समस्या आपको देखने को मिलेगा। ग्यारहवां जो होता है सांस की बीमारी, आपको सांस की बीमारी पकड़ेगी, आपको सांस लेने में दिक्कत होगी। जैसे कभी कभी आप सो रहे हैं, रात हो गया है या दिन में भी ऐसे सांस नहीं ले पाएंगे, आप सांस लेना चाहेंगे तो भी नहीं ले पाएंगे। इस तरह से आपको Tambaku gutka beedi सिगरेट के वजह से जो है होगा। बारहवां जो होता है, बारहवां है दमा। Tambaku gutka beedi सिगरेट आपको दमा का बीमारी पकड़ेगा। ये दमा का बीमारी काफी खतरनाक है, जो कि आप जानते होंगे कितना खतरनाक है। अब हम बात कर लेते हैं, बारहवां के बाद आता है तेरहवां। जो तेरहवां आता है वह है कान में संक्रमण। अगर आप Tambaku gutka beedi सिगरेट का सेवन कर रहे हैं तो आपके कान में भी संक्रमण होने का खतरा बना रहता है और आपके कान में जो है इसका हो सकता है। अगर हम बात कर लेते हैं कि चौदहवां, तो चौदहवां आता है निमोनिया। निमोनिया भी एक काफ़ी खतरनाक बीमारी है। अगर आप लोग लगातार लंबे समय से सेवन कर रहे हैं तो ये आपको निमोनिया का भी समस्या हो सकता है। पंद्रहवां जो आता है वह है खांसी, कफ। अगर आप Tambaku gutka beedi सिगरेट का सेवन कर रहे हैं तो आपको खांसी की बीमारी पकड़ लेगी। कफ की बीमारी यानी कफ आपको बहुत ज़्यादा ज़्यादा गिरेगा। कितने लग होता है कि कफ गिरता रहता है, कफ गिरता रहता है, फिर भी वो क्या है, खाते रहते हैं, खाते रहते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा कफ गिरता है। जो भी ये खांसी के साथ साथ कफ गिरना, बलगम गिरना, ये भी Tambaku का सेवन से होता है। gutkha, beedi, सिगरेट, Tambaku जितने भी प्रोडक्ट हैं, प्रोजेक्ट प्रोडक्ट होते हैं, सबसे ये बीमारियां होती हैं। आपको एक बार कफ पकड़ लिया, फिर आप खाते रहेंगे, खा खांसते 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 कितना ऐसा भी होता है, कफ पकड़ लेने की वजह से सांस नहीं ले पाते और इससे भी लोगों की मृत्यु हो जाती है, जो खांसी और कफ होता है। सोलहवां जगह हम बात करते हैं, सोलहवां है मुंह में सफेद दाग। मुंह में जो होता है सफेद दागा पड़ जाता है। कहीं कहीं पर देखो मुंह के अंदर कुछ लोग जो खाते हैं, बहुत ज्यादा खा रहे हैं, तो मुंह के अंदर जो है सफेद सफेद दाग पड़ जाते हैं। ये काफी खतरनाक है सफेद दाग, जो कि आपके पूरे मुंह को खराब करता है। ऐसे जगह जगह पर अगर आपका आ, हो रहा है तो आपको जल्दी ठीक नहीं होगा, ऐसे ऐसे आप बहुत गंभीर बीमारी से ग्रसित हो जाएंगे। अब हम बात कर लेते हैं सत्रहवां। सत्रहवां, अगर आप अधिक gutkha, beedi, सिगरेट का रेगुलर सेवन करते हैं तो आपका मुंह नहीं खुलेगा, मुंह आपका ज्यादा नहीं खुलेगा, बहुत कम खुलेगा। वो आप खोलने की कोशिश करेंगे, ऐसे ऐसे करेंगे। कुछ लोग देखो ऐसे ऐसे खाते हैं, जैसे भी खाने खाने जैसे पकौड़ी खाने पहुंच जाते हैं, जो भी जितने भी gutkha, Tambaku, beedi, सिगरेट सेवन करने हैं, देख करने वाले हैं, आप देखोगे ऐसे पकौड़ी लेते हैं तो ऐसे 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 ठेलते हैं हाथ से, तो समझ लो बहुत ज्यादा gutkha और beedi सिगरेट Tambaku यानी Tambaku का सेवन कर रहे हैं, जिसके उनको मुंह बंद होना, ये अधिकतर gutkha खाने की वजह से होता है, मुंह जाम कर देता है। कुछ ऐसे भी आपके अंदर मांसपेशियां होती हैं इधर उधर जो ऐसे दब जाती हैं, जिससे आप बहुत चाहते हुए भी अपने मुंह को नहीं खोल पाएंगे। ये ज़्यादातर gutkha चबाने से होता है, जिससे कि काफ़ी खतरनाक माना गया है। अब हम बात कर लेते हैं अठारहवां। <clears throat> अठारहवां है नींद की बीमारी, यानी आपको नींद नहीं आएगा। जैसे होता नहीं कि आप रात में जाग गए तो पता लगा हम दो बजे हमारे नींद खुल गई, हमें नींद नहीं आ रहा है, तीन बजे हमारे नींद खुल गई, नींद नहीं आ रहा है। या किसी किसी को तो सुबह लेट जाते हैं, रात रात के समय रात्रि आठ बजे लेट जाते हैं, उन्हें नींद नहीं आती, <clears throat> दस बज जाता है, ग्यारह बज जाता है, कभी कभी बारह बज जाता है, उन्हें नींद ही नहीं आती। वो काफ़ी जो है परेशान रहते हैं, लेकिन नींद आती ही नहीं।
और ऐसे ऐसे में उनकी जो है सुबह भी हो जाता है, काफ़ी देर हो जाती है। एक आध बार नींद आ गया तो आ गया, नहीं तो नहीं आता। तो ये भी बहुत खतरनाक चीज़ है। अगर आपको नींद पूरा नहीं हो रहा है तो आपको भी कई गंभीर बीमारियाँ देखने को मिल सकती हैं, क्योंकि हमें शरीर में हमारे नींद की पूर्ति होना भी बहुत ज़रूरी है, जिससे कि हम अच्छे और स्वस्थ रह सकें। स्वस्थ रहने के लिए हमें नींद पूरा लेना होता है। अगर हम नींद पूरा नहीं लेंगे तो हमें भी कई गंभीर बीमारी का देखने को मिल सकता है और हम अपने जीवन को धीरे धीरे से गंभीर बीमारी से ग्रसित हो जाते हैं। उन्नीसवां जो है, अगर आप अधिक Tambaku gutkha beedi सिगरेट या कोई भी चीज़ का जो भी नशे में आता है, जिसे नशा बोला जाता है, इसका अगर सेवन करते हैं तो उन्नीसवां है नपुंसकता, यानी आपको नपुंसकता की बीमारी हो सकता है, जिससे आपकी ज़िंदगी खराब हो जाएगी, आप किसी काम के नहीं रहेंगे। अब हम बात कर लेते हैं बीस वाला। बीसवां है चेहरा पर झुर्री, चेहरे पर झुर्रियाँ आ जाएंगी। आप जो चेहरा है बहुत जल्दी जो है झुर्री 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 दिखाने लगेगी और यहाँ यहाँ सिकुड़ना शुरू हो जाएगा, आपका जो है झुर्रीपन देखने को मिल जाएगा। तो ये जो है झुर्री भी काफ़ी खतरनाक चीज़ है कि आपको कम उम्र में ही झुर्री देखने को मिल जाए। एक ऐसा अगर बात किया जाए तो ये देखने को मिला है कि हाथ पैर पतला हो जाना, यानी जो आपके मसल्स हैं, ये पैर हैं, मसल्स पैर के हैं, जंघे हैं और चेस्ट जो हैं, ये चीज़ें पिचक जाना, यानी आपका जो मसल्स है, ये ये जो हाथ का और पैर का, वो कम हो जाएगा। धीरे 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 वो गलना शुरू हो जाएगा, यानी बहुत कम हो जाएगा। मसल्स को ऐसे थोड़ा कर देता है, यानी कि कहना चाहें तो आपके हाथ पैर का जो मसल्स है धीरे धीरे पूरी तरह से कमजोर हो जाता है। अब एक ऐसा एक ऐसा कर एक ऐसा तो मैं बता दिया। बैसाहवा अगर हम बात करते हैं तो बैसाहवा है कि आपको बहुत जल्दी जो है देखने को मिलेगा कि जो आपका पेट है वो धीरे धीरे बड़ा होने लगेगा। पूरी शरीर तो खत्म हो जाएगी, लेकिन पेट ही आपको शुरू बड़ा दिखेगा, क्योंकि जो पेट बड़ा होगा तभी आपको बीमारी, जैसे कोई बीमारी होती है, पेट में बीमारी होती है तो हमारा जो भी कोई भी इंसान है उसका पेट ही बड़ा होने लगता है। अगर पेट धीरे धीरे बड़ा होना शुरू कर दिया है तो मतलब आपको बीमारी होना स्टार्ट हो गया है। इस तरह जो है अपने जीवन को लोग बर्बाद कर लेते हैं कि पेट बड़ा सोचते हैं मोटा हो रहे हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आपका भी पेट बड़ा हो रहा है, अगर आप इस इस तरह से नशा कर रहे हैं तो समझ लो बहुत ही खतरनाक है। अब हम बात करते हैं आगे जो आता है तेईसवां, तेईसवां आता है आँखों से पानी आना। आँख से जो है पानी आना शुरू हो जाता है। जैसे आप इसका सेवन कर रहे हैं Tambaku gutka beedi सिगरेट, तो आपको आँखों से पानी गिरेगा, सुबह में गिरेगा। आप जैसे ही सुबह उठेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि आपके आँख से जो है ऐसे पानी डहका गिर रहा है। तो समझ लो आप Tambaku gutka beedi सिगरेट इसका सेवन कर रहे हैं। चौबीसवां अगर हम बात कर लेते हैं तो चौबीसवां ये होता है, जैसे अगर आपको चोट लग जाती है तो चोट जल्दी घाव भरता नहीं, कई दिनों तक घाव पड़ा रहता है। इसकी वजह से ये जो आप Tambaku gutka beedi सिगरेट, ये नशा के कारण जो है आपका घाव जो है वो जल्दी भरेगा नहीं, सूखने में समय लगता है जो लोग नशा करते हैं। इससे कई गंभीर बीमारियां होती हैं। और हम बात कर लेते हैं पच्चीसवां। पच्चीसवां आता है बालों का झड़ना। अगर आप Tambaku gutka beedi सिगरेट का ऐसे नशा कर रहे हैं तो आपके बाल भी झड़ना शुरू हो सकते हैं, क्योंकि आपके अंदर मिनरल्स और विटामिन की कमी होगी। जो भी आप जो चीज़ें खाते हैं वो आपको सही तरीके से मिल नहीं पाता, जिसके कारण आपको मिनरल्स और विटामिन की कमी हो जाती है, तो जिसके कारण आपके बालों का झड़ना शुरू हो जाता है और आप समझ समझ नहीं पाते और धीरे धीरे आप लोग गंजापन आपका हो जाता है, यानी गंजापन का आप शिकार हो जाते हैं। अब हम बात कर लेते हैं छब्बीसवां। छब्बीसवां आता है जल्दी बुढ़ापा आना, यानी अगर आप Tambaku का सेवन कर रहे हैं तो आप बहुत जल्दी आपको बुढ़ापा घेर लेगा, यानी बहुत जल्दी ही बूढ़े हो जाएंगे, समय ज़्यादा नहीं लगेगा, बहुत कम समय में आप बूढ़े पूरी तरह से होना तय हो जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं सत्ताईसवां। सत्ताईसवां है कम उम्र में गंभीर गंभीर बीमारी आपको हो जाएगी, कम उम्र में गंभीर बीमारी, और वही आपके मृत्यु का कारण बन जाएगा, यानी वही आपका मृत्यु का कारण बन जाएगा। आ, बहुत ज़्यादा जो है गंभीर यानी बड़ी से बड़ी बीमारी का आप शिकार हो जाएंगे। अगर हम बात कर लेते हैं अट्ठाईसवां। अट्ठाईसवां जो आता है वो है नाक में मैल आना। कभी कभी लोगों को देखने को मिलता है कि नाक के अंदर जो है पपड़ी जम जाना, मैल ज़्यादा बन जाना, तो जिससे जो है यहाँ मैल जमने का निकालते हैं लोग, ऐसे ऐसे जम जमा रहता है, कभी पपड़ी पपड़ी जमा रहता है, ये भी इसी कारण होता है जो आप लोग Tambaku gutka beedi सिगरेट का सेवन करते हैं। उनतीसवां अगर हम बात कर लेते हैं शरीर ना बनना। उनतीसवां जो है शरीर ना बनना। आप कितने भी मिनरल्स और विटामिन का सेवन करेंगे लेकिन आपकी शरीर नहीं बनेगी। आप कितना भी चीज़ खा जाएंगे आपका शरीर बनना ही नहीं है। जो भी आप खाएंगे आपको शरीर पर कोई फर्क नहीं देखने को मिलेगा, चाहे जो खा जाएंगे।
तिसाहवा अगर हम बात कर लेते हैं तो तिसाहवा आता है, Tambaku एक स्लो पॉइजन जहर है। Tambaku स्लो पॉइजन जहर, यानी कि स्लो यानी बहुत धीमा जहर है, बहुत हाँ असर करेगा, बहुत धीमा, धीरे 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 आपके शरीर को जकड़ लेगा और आपको पूरी तरह से ऐसे बर्बाद कर देगा। यानी एक ये भी एक जहर ही समझिए, जो भी आप Tambaku का सेवन करते हैं एक प्रकार का जहर है। अगर हम बात कर लेते हैं इकतीसवां, देखिए इकतीसवां है शरीर अंदर से कमजोर हो जाना। आपके देखने को मिलेगा कि जैसे कि बहुत हिष्ट पुष्ट लोग हैं और लंबे समय से अधिक मात्रा में, लंबे समय से अगर Tambaku का सेवन किसी भी रूप में किया जा रहा है तो कितनी भी अच्छी उनकी बॉडी रहेगी, लेकिन वो अंदर से कमज़ोर हो जाएंगे। अंदरूनी से, यानी कि बॉडी तो दिखेगी लेकिन उस हिसाब से उनकी बॉडी रहेगी नहीं, और उस हिसाब से उनकी जो है बॉडी तो रहेगी अंदर से, दिखावा में रहेगी, लेकिन अंदर दम नहीं रहेगा, उनके अंदर ताकत नहीं रह जाएगी, उनको खुद कमजोरी एहसास होगा। कितनी भी अच्छी बॉडी होगी वो धीरे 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 वो बॉडी तो दिख ही रहेगी, जो भी बना है रहेगा, लेकिन अंदर अंदर से आपको कमजोर करती देखने को मिलेगी। बत्तीसवां अगर हम बात कर लेते हैं, बत्तीसवां है दांतों में बीमारी। इससे भी दांतों में बीमारी होती है, दांतों में कमजोरी होता है। जो भी आपके दांत हैं, मसूड़े जो होते हैं कमजोर होते हैं। जब आप ब्रश करेंगे या दांतन करेंगे उसके घिसने से आपके मसूड़े घिस जाएंगे, क्योंकि Tambaku gutkha जो भी खाते हैं उसके अंदर केमिकल पाया जाता है, निकोटीन की मात्रा पाई जाती है। तो जो आपको मसूड़े हैं दांतों के, वो मसूड़ा जो है बिल्कुल जो है कमज़ोर हो जाता है जैसे ही आप इसका सेवन करते हैं। फिर जब आप दांतन करते हैं, ब्रश घिसते हैं, तो मसूड़ा कमज़ोर रहता है, वो धीरे धीरे घिस जाता है। घिस जाता है तो आपके दांत भी थोड़े धीरे धीरे बड़े हो जाते हैं। Tambaku gutkha खाने से भी दांत बड़े होते हैं क्योंकि मसूड़े घिस जाते हैं। जब आपके मसूड़े घिस जाएंगे तो ऑटोमेटिक है आपका जो है बाल, वो <laughs> ऑटोमेटिक जो आपके दांत हैं आपका कमज़ोर हो जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं जो अगला पॉइंट आता है तैंतीसवां पॉइंट, बालों का झड़ना। ये नहीं, बालों को सफ़ेद कर देना। झड़ना तो हमने बता दिया, बालों को सफ़ेद करना यानी ऐसा होता है कि हमारा कम उम्र में ही, कम उम्र में ही आपके बाल बहुत जल्दी सफ़ेद हो जाना। अधिकतर ऐसा देखने को मिलता है कि उनकी उम्र नहीं हुई है फिर भी बाल बहुत तेज़ी से उनके सफ़ेद हो रहे हैं और कि बहुत तेज़ी से हो जा रहा है, जो कि कम उम्र में नहीं होना चाहिए। चौंतीसवां अगर हम बात करते हैं।
तो आँखों से अधिक कीचड़ आना, आँखों से कीचड़ अधिक आना और धीरे धीरे आँख की रोशनी पर फर्क पड़ना, अंधापन देखने को मिलेगा। जो भी आपकी आँख की रोशनी है उसका रोशनी कम हो जाएगा, अंधेपन का आप शिकार बन जाएंगे धीरे धीरे। और जो है आपकी जो आँख है, समझ लीजिए कि बहुत ज़्यादा कीचड़ आएगा, क्योंकि ये गर्मी पैदा करती है। जो भी आप Tambaku के सेवन किसी भी रूप में कर रहे हैं तो समझ लो आपके शरीर में जो है गर्मी पैदा करती है, तो गर्मी आपकी आंखों पर लग रही है, जिसके कारण आपके आंखों को नुकसान हो रहा है। पैंतीसवां अगर हम पॉइंट की बात करते हैं वो आता है शुक्राणु की कमी। जो भी आपके स्पर्म होते हैं उसमें शुक्राणु की कमी हो जाएगा, जिससे आप पिता नहीं बन सकते। ये भी इसमें देखने को मिला है। तो इस तरह से जो है अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आपके शरीर में जो शुक्राणु है वो कम हो जाएंगे, तो इससे भी आपके जीवन खराब हो जाएगा। छत्तीसवां पॉइंट की अगर हम बात करते हैं, लीवर में कमी, लीवर की बीमारी। लीवर की जो बीमारी है काफ़ी खतरनाक होती है। इससे आपको ऐसा होगा कि जीना भी बेकार है, क्या ज़िंदगी है। अगर आपके लीवर ही खराब हो गया, लीवर में, लीवर को धीरे धीरे डैमेज करता है, धीरे धीरे डैमेज करना शुरू कर देता है और आपका जो लीवर है खराब हो जाता है। अब हम बात करते हैं सैंतीसवां। सैंतीसवां, अगर आप भारी खुराक खा रहे हैं, अगर आप नशे का सेवन कर रहे हैं, Tambaku का, beedi सिगरेट का, भारी खुराक, भारी खुराक क्या है? काजू, बादाम, चना, मटर, ऐसे चीज़ें आपको हजम नहीं होगा। भारी में जैसे आप कटहल खा लेते हैं वो भी नहीं हजम होगा। आ, जैसे कि चना, मटर, मक्का, इन सबको आप खा रहे हैं, बाजरे की रोटी, ऐसी चीज़ें आप मतलब भारी खुराक हम रखते हैं, दूध हो गया, घी हो गया, ऐसी चीज़ें आपको हजम नहीं होगी। इससे आपका हाजमा पर काफ़ी फर्क पड़ता है और आप धीरे धीरे बर्बाद हो जाती है शरीर। जब आपको भारी खुराक हजम नहीं होगा तो आप क्या करेंगे? तो इस तरह से जो है धीरे धीरे आपको नुकसान ही बताएगा। अब हम बात कर लेते हैं अड़तीसवां पॉइंट। अड़तीसवां आता है घबराहट, बेचैनी। अगर आप Tambaku gutka का सेवन कर रहे हैं तो आपको घबराहट देखने को मिलेगा, जैसे कि घबराहट सा ऐसे बेचैनी आपके शरीर में रहेगी और आप ऐसे समझ नहीं पाएंगे कि हमें क्यों घबराहट हो रहा है, क्यों बेचैनी हो रहा है। और इससे आपको गर्मी भी बहुत लगेगी। घबराहट जब होगा तो आपको गर्मी ज़्यादा देखने को मिलेगी और बहुत ज़्यादा जो है आप ऐसे गर्मी से जो है ऐसे बेहाल हो जाएंगे, घबराहट होगी, बेचैनी होगा, आप पूरा शरीर पानी पानी हो जाएगा और आप समझ नहीं पाएंगे हमें किस कारण से हो रहा है। अब हम बात कर लेते हैं जो अगला पॉइंट हमारा आता है वो है।
उनतालीसवां पॉइंट, उनतालीसवां पॉइंट का जो हम बात करते हैं वो है पागलपन हो जाना। अधिक नशा करने से आपको पागलपन भी, पागलपन भी हो सकते हैं, यानी पागलपन का आपको दौरा हो सकता है, पागलपन के लक्षण आ सकते हैं अगर आप अगर न, अधिक सेवन कर रहे हैं तो। क्यों? क्योंकि जब आप नशा का सेवन करेंगे उससे क्या होता है, आपकी नींद की पूर्ति नहीं होगी। जब नींद की पूर्ति नहीं होता तो पागलपन हो जाता है, ये ध्यान रखना। तो धीरे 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 उस श्रेणी में चले जाते हैं जिससे आपको जो कि पागलपन के लक्षण देखने को मिलेंगे, ऐसा आपको समस्या मिलेगी। अब हम बात कर लेते हैं इकहत्तर इकतालीसवां पॉइंट। जो इकतालीसवां पॉइंट है वो आता है कि जैसे दौड़ने से गला सूख जाना। जब आप दौड़ लगाएंगे उससे आपको गला सूखेगा, यानी कि जैसे कोई इसे ज़रूरत पड़ गया, दौड़ने पड़ गया या चलना हो गया तेज़ी से, तो आपके गले जल्दी सूख जाएंगे। कहीं आप जा रहे हैं तो गला सूख जाएगा, गाड़ी चला रहे हैं जा रहे हैं तो गले पर सूख जाएगा, गला सूखना, गला चपक जाना अंदर साइड कि आपको पानी मिले अन्यथा आपको दिक्कत होगी, ऐसा आपको एहसास होता होगा। <clears throat> और अब हम बात कर लेते हैं इकतालीसवां पॉइंट। इकतालीसवां पॉइंट अगर हम बात करते हैं तो इकतालीसवां पॉइंट आता है exercise जो लोग कर रहे हैं धीरे धीरे उनका बंद हो जाता है। जो भी gutkha tambaku, gutkha का tambaku का जो सेवन कर रहे हैं तो उनका क्या होगा, जो exercise वो कर रहे थे रेगुलर शुरू कर रहे थे, लेकिन कुछ दिन बाद वो ऑटोमेटिक exercise बंद कर देंगे, क्योंकि उनको उतनी ताकत शरीर में नहीं रह जाएगी और धीरे उनकी इच्छा भी नहीं होगी, क्योंकि उतना वो सक्षम नहीं रहेंगे। अगर वो जबरन जबरन exercise करेंगे बीमार पड़ जाएंगे, बीमार पड़ने के कारण वो धीरे धीरे छोड़ देते हैं। और जिस जैसे ही वो Tambaku को छोड़ते हैं वैसे ही <clears throat> वो जो है आपको देखने को मिलेगा फिर से exercise करने लगते हैं। हमने इकतालीस हम बताया था, इसलिए बयालीस हम बता रहे हैं कि हम देखते देखना चाहते हैं कि इसमें कितने लोग पूरा देखते हैं। अगर आप पूरा देखें तो लास्ट वाला जो पॉइंट हम बयालीस वाला बताऊंगा तो आपको पता रहेगा जो लास्ट तक टिके हैं कि बयालीसवां जो है क्या नुकसान है। तो बयालीस जो होता है वो टीबी का आता है। टीबी के से जैसी गंभीर बीमारी का वो शिकार हो जाते हैं। अब हम देखता हूं इसमें कितने लोग लास्ट तक टिके हैं। अगर आप बयालीस लिखेंगे तब हम समझ लेंगे कि आप लास्ट तक देखे हैं, अगर <laughs> नहीं देखे हैं तो कोई बात नहीं है। और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, ये वीडियो उन लोगों तक ज़रूर पहुंचना चाहिए जो लोग Tambaku का सेवन कर रहे हैं। gutkha, beedi, सिगरेट, Tambaku जैसे उत्पादन हो रही है, तम्बाकू के जो प्रोडक्ट होते हैं, अगर उसका सेवन कर रहे हैं तो <clears throat> ये जो है सेवन को बंद कर सकें। <clears throat> बंद कैसे करें जो उन्हें पता चलेगा। तो वीडियो को सिर्फ आपको लाइक कर देना है <clears throat> और आप लास्ट तक देखे हैं तो बयालीस लिख देना तो हम समझ जाएंगे।
काफ़ी लोग हैं जो Tambaku gutka beedi cigarette छोड़ना तो चाहते हैं लेकिन नहीं छोड़ पा रहे हैं। तो अभी इसका जो है मेडिकल पर भी दवा मिलती है जो 200-250 के करीब होता है, वो हर मेडिकल पर उपलब्ध होता है। आप मेडिकल पर जाकर उनसे संपर्क कर जरूर करिएगा। अगर आप बिल्कुल हताश हो गए हैं तो उन डॉक्टर से सलाह ज़रूर लीजिएगा जहाँ पर ये, ये दवाइयाँ मिलती है। आपके हर मेडिकल पे इसका जो है मिल जाएगा। तो आप जो एक अच्छे जो है डॉक्टर से सलाह लीजिए और जो है इसका दवा उसको आप उपयोग में लीजिए। उससे भी काफ़ी लोगों का नशा छूट गया है, जो कि इसीलिए वो दवा बनाई गई है। आप वहाँ जा कर के पूरा डिटेल्स में जानकारी ज़रूर लें। आप वहाँ बोलेंगे हमें Tambaku gutka beedi सिगरेट दारू जो भी छोड़ना होगा, दारू हर चीज़ छोड़ने के लिए वो दवा उपलब्ध है आपके लिए। तो वहाँ ज़रूर आप जा कर के अपने नज़दीकी संपर्क करें और जानकारी लें।
हाँ, अगर हमारे कार्य से आप लोग खुश हैं तो हमें अनुदान देना चाहें तो दे सकते हैं, जो आपकी इच्छा हो। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।